दोस्तों, अगर आप IIBF Indian Institute of Banking and Finance का एग्ज़ाम देने वाले हो तो इस वीडियो में आपको iibf exam की तैयारी के लिए इम्पोर्टेंट question मिलेंगे। ये सभी question हिंदी भाषा में उपलब्ध हैं, ठीक है। अगर आप इन सभी question की अच्छी तरह से तैयारी कर लेते हैं तो आप एक ही बार में iibf का एग्ज़ाम पास कर पाओगे। तो आपकी जो आज की जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है कि आज की वीडियो में हम iibf के जो question एंड आंसर होते हैं उनको पूरा हिंदी में जो question एंड आंसर होते हैं पूरा का पूरा आज की वीडियो में दिखाएंगे। आपको बस यही वीडियो देखना है, इसी वीडियो से आप पक्का सिक्योर iibf का एग्ज़ाम पास कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, अगर आपके पास ये उचित समय है, मतलब अगर आप कोई और, अगर आपके माइंड में कोई और सवाल नहीं चलना चाहिए, अगर और कोई सवाल चल रहा है तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले इस वीडियो को शेयर पे जाके इस वीडियो की कॉपी लिंक करके और अपने व्हाट्सअप वगैरह में किसी के नंबर पे या फिर अपने फैमिली नंबर पे किसी पे वो लिंक को कॉपी कर लेना है। और मॉर्निंग के टाइम जब आप फ्री हों, बिल्कुल कोई भी आपके ऊपर प्रेशर नहीं हो या कोई भी आपको टेंशन नहीं हो, उस टाइम इस वीडियो को पूरा देखना है, ठीक है। अगर आप इस टाइम अच्छा मतलब माइंड से हो तो आप इस टाइम भी इजीली आप इस वीडियो को देख सकते हो। और इस वीडियो में मैं पूरा का पूरा डिटेल कर दूंगा, 100% iibf का एग्ज़ाम आप पास कर पाओगे। तो चलो ज़्यादा टाइम व्यस्त ना करते हुए सबसे पहले हम question एंड आंसर स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहली तरफ आ जाते हैं। सबसे पहला जो question हमारा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, क्या एक अनपढ़ व्यक्ति को डेबिट कार्ड जारी किया जा सकता है? इसका जो देखो सबसे पहले नहीं, हाँ, क्या संयुक्त कहते के मामले में, केवल उसी मामले में जहां वह परिवार का प्रधान हो, ठीक है। अब यहाँ पे जो मेन question आ रहा है, मेन question की हम बात करते हैं तो यहाँ पे राइट होने वाला है, क्योंकि कोई भी जो व्यक्ति है अगर डेबिट कार्ड के लिए अप्लाई करता है तो वो इजीली अपना डेबिट कार्ड ले सकता है, इसमें कोई भी इशू नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ आते हैं। अटल पेंशन योजना के अंतर्गत निश्चित पेंशन प्राप्त की जाती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट question होने वाला है। यहाँ पे जो अटल पेंशन योजना के APY जो बैंक BC वाले जो APY use करते हैं, वहाँ पे जो राइट आंसर इसका देखो यहाँ दिखाया है, एक हज़ार रुपये या फिर दो हज़ार या फिर तीन हज़ार या फिर चार हज़ार या फिर पाँच हज़ार, ये जो है इसका राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ हम दिखाते हैं आपको, प्रधानमंत्री जन धन योजना में पहली बार कब से खाता खोलने पर भारतीय जीवन बीमा तीस हज़ार रुपये का बीमा उपलब्ध है। यहाँ पे जो question दिया है इन्होंने जन धन योजना के बारे में दिया है। यहाँ पे जो जन धन योजना में जो प्रधानमंत्री जीवन बीमा का जो योजना का लागू हुआ था वो 15 अगस्त 2014 से 26 जनवरी 2015 तक लागू रहा था। ये आपको question याद कर लेना है, 15 अगस्त 2014 से 26 जनवरी 2015 तक, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं। यहाँ पे जो question आ रहा है, प्रधानमंत्री जन धन योजना में के रुपए बीमा के कवर्ड नहीं है। देखो question वही है जो अभी आपने हमने question देखा था, सेम question है, लेकिन ये थोड़ा सा घुमा करके दे दिया। यहाँ पे आयकर देने वाला या फिर राज्य सरकार, केंद्र सरकार, बैंकों के कर्मचारी, आम आदमी बीमा का लाभार्थी, उपयुक्त सभी। एक बात आपको ध्यान रखना है, पहले question को पढ़ना है, उसके बाद अगर आपके जैसे कोई question आपको नहीं याद आता है, अगर उसमें उपरोक्त सभी आता है तो आपको सेवनटीन परसेंट जो सत्तर परसेंट जो चांस होते हैं वो यही question के चांस होते हैं। अगर आपको पहले पूरा question पढ़ना है, अगर करेक्ट आपको नहीं पता तो आपको ईजिली उपयुक्त सभी पर ही लगाना है, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं। P M J D Y खाते में पाँच हज़ार रुपये की अधिक वर्षीय सुविधा किसे कहते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट question, ये question सौ परसेंट इस टाइप के question ही आते हैं। यहाँ पे जो राइट आंसर हो रहा है, देखो यहाँ पे भी उपयुक्त सभी जो है राइट आंसर हो रखा है, ठीक है। अब नेक्स्ट question की तरफ चल रहे हैं हम। यहाँ पे प्रत्यक्ष लाभ अंतरण डीबीटी क्या है? देखो very very important question, DBT. काफ़ी सारे जो बंदे कहते हैं कि हमारा जो है डीबीटी कराना है या फिर डीबीटी की तरफ से पीएम किसान की जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि जी का जो पैसा आता है वो डीबीटी के थ्रू आता है। एंड यहाँ पे जैसे कोई भी मनरेगा का पैसा हो गया या फिर P M M S F M S जो स्कॉलरशिप वगैरह आती है, वो टोटल का टोटल जो पैसा होता है वो डीबीटी कहलाता है, ठीक है। और डीबीटी का जो पैसा होता है, डीबीटी के बारे में बता रहा है कि प्रत्यक्ष लाभ अंतरण डीबीटी क्या है। डीबीटी, डीबीटी का जो मतलब है सामाजिक लाभ या फिर सब्सिडी का लाभ जो बैंक खाते में सीधा अंतरण किया जाता है वह डीबीटी कहलाता है, ठीक है। बारीकी से आपको एक question देख लेना है। नेक्स्ट question की तरफ हम चलते हैं। हमें अपनी बचतों को बैंकों में रखना चाहिए क्योंकि, देखो कोई भी बंदा है, जैसे अगर आपका बैंक अकाउंट में बैलेंस क्यों रखना चाहिए, question बहुत अच्छा है। इस तरीके से question सेम आएगा लेकिन थोड़ा घुमा फिरा के आपके सामने दे सकता है। यहाँ पे जो question आ रहा है कि नॉर्मल पब्लिक हिंदी भाषा में हम आपको बता दें कि कोई भी इंसान है अपने अकाउंट में बैलेंस क्यों रखेगा, अपने खाते में पैसा क्यों रखेगा उसको, ठीक है। वो इसलिए रखेगा कि यहाँ पे इसको बैलेंस जो है इसका सुरक्षित, मतलब सुरक्षित रहेगा, इसका जो पैसा है वो सेफ रहेगा, ठीक है। यहाँ पे ब्याज भी मिलता है, बैंक उसको जो भी ब्याज के बैंक के टर्म एंड कंडीशन होते हैं उस तरीके से बैंक ब्याज देता है, किसी भी समय निकासी कर सकता है। एंड यहाँ पे उपरोक्त सभी, देखो यहाँ का राइट आंसर है उपयुक्त सभी, क्योंकि आपके घर में अगर पैसा होगा तो खर्च हो सकता है, लेकिन बैंक में जो है कभी पैसा खर्च नहीं होता, बैंक ब्याज भी देता है, इसलिए जो आदमी है वो बैंकों में पैसा रखना उचित माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं। बैंक इनके विरुद्ध ऋण नहीं देता। देखो कोई भी बैंक है, आपके पास काफ़ी सारे मैसेज वगैरह आते होंगे कि यहाँ पे लॉटरी का नंबर मिल रहा है, यहाँ पे इतना पैसा मिल रहा है, तो वो काफ़ी सारा जो यहाँ पे जो question दिया है उससे रिलेटेड दे रखा है इन्होंने। यहाँ पे कभी भी लॉटरी टिकट जो होता है वो कभी भी बैंक को लोन वगैरह नहीं देता, लॉटरी टिकट फेक होता है, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं। भारत में किस बैंक की शाखाएं सबसे अधिक हैं? देखो भैया बिल्कुल कॉमन question है कि भारत में सबसे ज़्यादा जो बैंक हैं वो कौन सी कंपनी की बैंक है, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो शाखाएं हैं देखो भार-, भारतीय स्टेट बैंक question है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, पंजाब नेशनल बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा। लेकिन सबसे ज़्यादा जो बैंक हैं वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, क्योंकि तुमने हर जगह देखा होगा, काफ़ी सारी जगह कोई बैंक हो या मत हो लेकिन स्टेट बैंक ज़रूर ही मिल जाएगी, ठीक है। ये देखो नेक्स्ट question पे आप चलते हैं। रुपए सौ के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? देखो भैया बहुत अच्छा जो है question है कि सौ जो सौ का नोट होता है उस पर किसके हस्ताक्षर होते हैं। जो सौ का नोट होता है उस पर जो होते हैं, देखो यहाँ पे प्रधानमंत्री आ रहा है, वित्त मंत्री आ रहा है, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर आ रहा है, इनमें से कोई नहीं आ रहा। लेकिन इसका जो राइट आंसर है वो भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर, जो भारतीय रिजर्व बैंक की जिसने स्थापना करी थी वही उनके जो है सिग्नेचर दस के नोट पे, सौ के नोट पे होते हैं, ठीक है। अब जो यहाँ पे आ रहा है एक question है, एटीएम पासवर्ड को याद रखना चाहिए। देखो भैया एटीएम जो पासवर्ड है उसको व्यक्तिगत डायरी या फिर कार्यकाल डायरी या फिर याद रखना चाहिए या उपयुक्त सभी। देखो यहाँ पे इसको याद ही करना चाहिए। देखो पहले मैंने कहा था कि question पढ़ना है उसके बाद ही उसका उत्तर आपको देना है। तो यहाँ पे जो question आ रहा है एटीएम पासवर्ड किसको बताना चाहिए। एटीएम जो पासवर्ड होता है भैया आपको किसी को नहीं बताना चाहिए, चाहे आपका आज्ञाकारी पत्नी हो या फिर आज्ञाकारी पुत्र हो या हो पुत्री, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। नेक्स्ट question जो आ रहा है, किसमें नामांकन किया जा सकता है, ठीक है, किसमें नामांकन किया जा सकता है आम पब्लिक का? देखो बैंक बचत खाता में, आरबी जन खाता में, मियादी जमा खाता में या उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी राइट आंसर, ठीक है। आ जाओ भैया नीचे की तरफ हूँ। भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर कौन हैं? जो वर्तमान में जो गवर्नर हैं वो हैं शक्तिकांता दास, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ आ जाओ भैया। बैंक किसके लिए ऋण नहीं देता? बैंक देखो कभी लॉटरी वगैरह के लिए या फिर शराब और जुआ के लिए ऋण नहीं देता, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। के वाई सी का अर्थ क्या है? मैन करेक्टर जो है बहुत अच्छा question है, very very important question. K Y C का जो अर्थ होता है अपने ग्राहक को जानिए, अपने ग्राहक के चरित्र को पहचानिए, उपरोक्त दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। देखो यहाँ पे जो है अपने ग्राहक को जानिए, के वाई सी का मेन मतलब होता है कि अपने ग्राहक को पहचानना, उसकी के वाई सी। आप आजकल देखा होगा ना तुमने कि आधार कार्ड लगेगा, इसमें के वाई सी होगा, वो सब के वाई सी के अंतर्गत आता है। अपने ग्राहक को जानिए का मतलब होता है के वाई सी का अर्थ, ठीक है।
साहूकार से साहूकार से लिए गए ऋण, ब्याज दर बहुत अधिक है, कोई उचित लेखांकन नहीं है या कोई पारदर्शिता नहीं है, उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी जो है इसमें राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट question पे आ जाते हैं हम। एटीएम का अभिप्राय, जो एटीएम कार्ड होता है ऑटोमेटिक टेलर मशीन, ठीक है, ऑटोमेटिक टेल, टेलर मशीन अभिप्राय, एटीएम की फुल फॉर्म मान लो इससे, तो इसका जो है ऑटोमेटिक टेलर मशीन आपको बारीकी से याद कर लेना है, ठीक है। समझने की ज़रूरत है, इनको समझ जाओगे तो हंड्रेड परसेंट iibf pass कर पाओगे। नेक्स्ट question आता है, समय से ऋण की चुनौती के क्या परिणाम हैं। यहाँ पे देखो अच्छी खास और कोई चिंता नहीं, भविष्य में आसानी से ऋण मिलना, उपयुक्त सभी राइट आंसर, उपयुक्त सभी राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट question है, ऋण देने में चूक करने का तात्पर्य है। भैया अगर ऋण करने में चूक करने का जो मतलब होता है ऋण किस्त ना देना, चूक का मतलब होता है ऋण किस्त ना देना, ठीक है। नेक्स्ट question जो आते हैं, जीवन बीमा का तात्पर्य, मतलब जीवन बीमा का क्या मतलब होता है। जीवन बीमा का होता है मनुष्य का बीमा, मानव बीमा, मानव बीमा, ठीक है। एंड नीचे की तरफ आते हैं हम, सामान्य बीमा किस बीमे से संबंधित है। सामान्य जो बीमा होते हैं वो आग हो गई, चोरी हो गई, या सेंधमारी हो गई, या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर उपयुक्त सभी। आधार क्या है? आधार जो भैया देखो यहाँ पे जो आधार का जो question है, आधार बारह अंकों का कार्ड, यूआईडी द्वारा जारी प्रमाण पत्र, उपयुक्त दोनों। देखो भैया आधार कार्ड बारह अंकों का कार्ड भी है और यूआईडी द्वारा प्रमाण पत्र भी है, इसका मतलब उपयुक्त सभी ये है आधार का मतलब, ठीक है। यहाँ पे ई और एस का अभिप्राय, ई और एस, ई और एस का जो अभिप्राय होता है, फर्स्ट question आ रहा है इसमें, ईस्ट और साउथ जोन, ईजी और शिफ्ट, आइडर और सर्वाइजर, उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। यहाँ पे राइट आंसर है आइडर और सर्वाइजर, ठीक है। नेक्स्ट question आ रहा है, करेंसी नोट में क्या लिखना प्रतिबंधित है। करेंसी नोट जो होता है, नोट कोई भी हो उसमें राजनीतिक संदेश या फिर धार्मिक संदेश या फिर व्यक्तिगत संदेश या फिर उपयुक्त सभी। करेंसी संदेश पर कुछ भी नहीं लिखना चाहिए, उपयुक्त सभी ही राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं हम। पीपीएफ का अभिप्राय है, पीपीएफ का pension planning fund, personal having pension fascination, public president fund या फिर परमानेंट प्रतिशन फॉर्म। राइट आंसर है पब्लिक प्रेसिडेंट फंड, ठीक है। इसका जो राइट आंसर हो रहा है पब्लिक प्रेसिडेंट फंड, यहाँ पे राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट question है, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा अधिकतम किस मूल्य वर्ग का नोट जारी किया जाता है। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा सबसे ज़्यादा नोट अधिकृत किया जाता है वो दो हज़ार रुपये का किया जाता है, ये आपको ध्यान रख लेना, ठीक है।
नेक्स्ट question है एन आर आई अभिप्राय, मतलब N R I full form, ठीक है। एन आर आई, यहाँ पे एन आर आई के बारे में पूछा है, rural individual, non rural, non resident Indian, या फिर राइट आंसर है नॉन रेसिडेंट इंडियन, ठीक है। पेन का अभिप्राय, जो पेन होता है इसका जो पेन का जो अभिप्राय है, यहाँ पे देखो एक आ रहा है एक प्रकार का बर्तन, गलत बिल्कुल, प्रतिबंधित खाता संख्या, स्थायी खाता संख्या, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है स्थायी खाता संख्या, स्थायी खाता संख्या, ठीक है, इसका राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं। वर्तमान में भारत सरकार का केंद्रीय वित्त मंत्री कौन है? वर्तमान में जो भारत सरकार का केंद्रीय मंत्री कौन है, यह है निर्मल सीतारमण, ठीक है। राइट आंसर निर्मल सीतारमण, याद रख लेना है आपको, ठीक है। वर्तमान में भारत के केंद्रीय वित्त मंत्री। बैंक ऋण देता है, बैंक जो ऋण देता है घर पे भी देता है, या फिर कार पे, या शिक्षा पे, या फिर उपयोग सभी। बैंक जो ऋण देता है उपयोग सभी पे देता है, ठीक है। यह किस करेंसी नोट में सुरक्षा दाग होता है? भैया सुरक्षा दाग जो होता है 500 के नोट में भी होता है, 1000 में भी होता है, 2000 में भी होता है। इसका मतलब है उपयुक्त सभी राइट आंसर होने वाला है। पैसा रखने का सबसे सुरक्षित स्थान कौन सा है? देखो भैया बात वही आ गई, इसने question दे दिया घुमा के। पैसा रखने का जो सुरक्षित स्थान है भैया, देखो राइट पहला question दिखा रहा है ज़मीन में गड्ढा खोद कर, बैंक, साहूकार, लोहे के बॉक्स में। सबसे मेन चीज़ है बैंक, बैंक में सुरक्षित स्थान है, ठीक है। नेक्स्ट है सोने और चांदी के आभूषणों को बैंक के लॉकर में रखना चाहिए। यहाँ पे देखो यह सुरक्षित है, चोरी का जोखिम नहीं है, उपयुक्त दोनों, ये उपयुक्त दोनों राइट आंसर होने वाला है। करेंसी नोट जारी किए जाते हैं, देखो भैया बात वही आ गई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, रिजर्व बैंक के द्वारा ये आ रहा है ना, भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा, ये राइट आंसर होने वाला है। ये आपको याद कर लेना, रिजर्व बैंक के द्वारा ज़्यादातर question आएंगे इसमें, ठीक है। ये question आ रहा है यहाँ पे, बैंक पासबुक, बैंक पासबुक है बैंक द्वारा जारी की जाती है, बैंक खाते के लेन देन का विवरण होता है, बैंक खाते का शीर्ष जो शेष बैलेंस होता है, जैसे बैंक खाते में कितना बैलेंस बचा है, कितना निकाला, जो दर्शाता है, और उपयुक्त सभी, इसका जो राइट आंसर है उपयुक्त सभी, ठीक है। नेक्स्ट question है बैंक किस प्रकार पर ब्याज देता है? बैंक जो ब्याज देता है वो जमाओं पर देता है, नहीं ऋण पर देता, नहीं ये गलत, तीनों गलत, जमाओं पर, जमाओं पर ब्याज देता है, ठीक है भैया, जमाओं पर जो है बैंक ब्याज देता है, ठीक है। यहाँ पे बैंक किस, किस पर ब्याज लेता है, देखो भैया राइट आंसर है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट question है। देखो अगर लेता है बैलेंस तो, तो जमाओं पे लेगा, और अगर ब्याज देगा तो ऋण पे देगा। जो ऋण होते हैं, जैसे आपने 2 लाख रुपए का ब्याज ले लिया तो उस पर आप पे बैंक लेगा, ठीक है, ऋण, और देगा आपको तो जमाओं पे। जैसे आप अगर बैलेंस जमा कर रहे हैं तो आपको ब्याज देगा, अगर आप बैंक लेते हैं जमा तो आपसे ब्याज लेगा ऋण, ठीक है।
शिक्षा ऋण, शिक्षा ऋण जो है ट्यूशन फी एवं खर्चों को कवर करना, कोर्स पूर्ण होने के बाद चुकौती योग्य, देश और विदेश में पढ़ने के लिए दिए जाते हैं या उपयुक्त सभी। राइट आंसर जो है उपयुक्त सभी होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट question जो है अड़तीसवां नंबर question आ जाते हैं। व्यवसाय कॉरपोरेंटन से अभिप्राय, एजेंट जो बैंकिंग सेवा प्रदान करता है, बिजनेस हाउस का एजेंट, एक प्रकार का साहूकार, उपयुक्त में कोई नहीं। राइट आंसर है एजेंट जो बैंकिंग सेवा प्रदान करता है, ये जो है राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। अब है इंटरनेट बैंकिंग से अभिप्राय, इंटरनेट बैंकिंग से अभिप्राय है खाते का परिचालन इंटरनेट, राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। एक बार किया गया नामांकन, एक बार किया गया नामांकन रद्द नहीं किया जा सकता, रद्द नहीं किया जा सकता, बदला नहीं जा सकता, उपयुक्त में से कोई नहीं, रद्द किया जा सकता है। एक बार किया गया चालान रद्द किया जा सकता है। बैंक में खाता कौन खोल सकता है? बैंक में जो खाता खोल सकता है भारतीय नागरिक आदि, अनिवासी, अनपढ़, उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी जो है राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट question तरफ चलते हैं। पैन संख्या की आवश्यकता होती है, जो पैन कार्ड होता है उसकी आवश्यकता क्यों होती है? पैन कार्ड आपको पता होगा कि पाँच पचास हज़ार से ज़्यादा बैंक नहीं निकालती बिना पैन कार्ड के और नहीं अधिक जमा करती, तो इसलिए पैन कार्ड की आवश्यकता होती है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, पचास हज़ार की रकम। टीडीएस का अभिप्राय है, टीडीएस होता है मियादी जमा योजना या फिर सभी जमा योजना या फिर इस स्रोत पर कट कर कट कट कटौती, उपयुक्त में से कोई नहीं, स्रोत पर कर कटौती जो है टीडीएस कहलाता है, ठीक है। यह अधिकतम राशि का चेक, अधिकतम राशि का जो चेक है उसमें सौ करोड़ का हो सकता है या फिर कोई सीमा नहीं है, या फिर एक करोड़ का, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर जो होने वाला है कोई सीमा नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट question चलते हैं। बैंक मांग ड्राफ्ट जारी करता है, प्राइवेट क्षेत्र बैंक या फिर क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक या फिर सहकारी बैंक या फिर उपयुक्त सभी जो राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट वन है स्वयं सहायता समूह में पाँच से बीस लोगों का समूह, नियमित बचत खाता, समूह सदस्यों के अंतर्गत उपयुक्त सभी जो है राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे जो question आ रहा है, चेक का भुगतान किसके द्वारा रोका जा सकता है? चेक का जो भुगतान होता है चूक देने वाले के द्वारा रोका जा सकता है। जो आदमी पैसे वगैरह चूक कर रहा है, उनमें चेक कर रहा है, उसे जो है रोका जा सकता है चेक करने वाले को, ठीक है। आदाता चेक का भुगतान किया जाता है बैंक के नकद काउंटर पर या फिर एटीएम कार्ड पर या फिर बैंक खाते में जमा करके या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं, बैंक खाते में जमा करके, ठीक है, राइट आंसर है।
यह आवर्ती जमा में प्रत्येक माह एक निर्धारित राशि जमा की जाती है या फिर जमा की अवधि निर्धारित समय से होती है, ब्याज का भुगतान मियादी जमा दर होता है या उपयुक्त सभी। राइट आंसर जो है उपयुक्त सभी होने वाला है। नेक्स्ट question है, नामांकन करते समय नामायती के हस्ताक्षर किस पर लेने चाहिए? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट question है। जो नामांकन करता है उसके जो नॉमिनी जो होती है कि हस्ताक्षर किस पर लेने चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जो है खाता खोलने वाले फॉर्म पे या फिर नामांकन फॉर्म या शपथ पत्र, तीनों गलत, इनमें से कोई नहीं राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे जो बैंक खाता, बैंक बचत जमा पर ब्याज कब दिया जाता है? आपको वो तो पता ही होगा कि अर्धवार्षिक, मतलब अर्धवार्षिक में जो है ब्याज बैंक जमा जो बचत जमा होती है उसका दिया जाता है, ठीक है। अब जो यहाँ पे जो question आ रहा है, यहाँ पे देखो कटे फटे नोट, जो कटे फटे नोट होते हैं वो जला दिए जाते हैं या फिर फेंक दिए जाते हैं या फिर बैंक में बदले जा सकते हैं, इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर होने वाला है बैंक में बदले जा सकते हैं, ठीक है। कोई भी कटे फटे नोट होते हैं तो वो बैंक में बदले जा सकते हैं। एंड नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं, एटीएम का प्रयोग कर सकते हैं। ऑटोमेटिक टेलर मशीन जो एटीएम कार्ड होता है उसका जो हम प्रयोग कर सकते हैं, नगद निकासी में भी कर सकते हैं, खाते की पूछताछ मतलब खाते में बैलेंस जानकारी या फिर खाते का स्टेटमेंट विवरण वगैरह या फिर उपयुक्त सभी। यहाँ पे जो है उपयुक्त सभी राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं, काउंटर पर जाली नोट का पता चलने पर बैंक द्वारा क्या किया जाता है? अगर कोई भी जाली नोट मिल जाता है बैंक में, अगर आप जमा करने जाते हैं या फिर कहीं से भी किसी तरीके से कोई जाली नोट या कोई फेक नोट अगर बैंक की तरफ को मिलता है तो बैंक उसको जब्त करता है और उसकी रसीद दे देता है, ठीक है। आपको अगर बैंक में उसको जब्त करना है और उसकी रसीद आपके उसको कस्टमर को दे देनी है। मियादी जमा का परिपक्वता से पूर्व आदरण नहीं, या फिर केवल परिपक्वता के भुगतान के बाद, या फिर परिपक्वता से भुगतान से पहले। राइट आंसर परिपक्वता से पूर्व भुगतान, ठीक है, राइट आंसर होने वाला है। यहाँ पे नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं, मियादी जमा पर चक्रवृद्धि ब्याज दिया जाता है, तिमाही आधार, ठीक है, राइट आंसर होने वाला है। लॉकर में रखी वस्तुएं केवल लॉकर धारक को मालूम होना, मतलब बैंक को मालूम हो या फिर दोनों, या फिर केवल लॉकर धारक को मालूम होती हैं बैंक में रखी जो लॉकर में रखी होती हैं वस्तुएं, ठीक है। अगर लॉकर का किराया नहीं दिया जाता है तो बैंक, अगर किसी लॉकर का किराया नहीं दिया जाता है तो बैंक लॉकर को सील कर सकती है या लॉकर का परिचालन बंद कर सकती है, उचित नोटिस देकर लॉकर को तोड़ सकती है, उपयुक्त सभी, ये बैंक सभी काम कर सकती है, ठीक है। नेक्स्ट question है, M G N R E G S से अभिप्राय। एन जी, ये जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट question है, इसकी जो फुल फॉर्म है Mahatma Gandhi M G N R G S, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme right answer होने वाला है, ठीक है। अगर ये चीज़ आया तो आपको पढ़ लेनी है। ये देखो M G N R E G S full form है इसकी, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme, ठीक है। साठ नंबर question आगे, मियादी जमा की अधिकतम अवधि होती है दस साल, ठीक है। मियादी जमा कहीं आ जाए कि मियादी जमा लिखा हुआ आ जाए वहाँ पे कहीं मियादी जमा, तो आपको याद कर लेना है दस साल, ठीक है, डाल लेना दिमाग में। ये आ रहा है रूपे डेबिट कार्ड क्या है? रूपे डेबिट कार्ड तो भैया सबके पास मिल ही जाता है। एक तो घरेलू डेबिट कार्ड, भारतीय भुगतान द्वारा निर्मित प्रमाण पत्र, सभी एटीएम कार्ड या पीओएस में बार। राइट आंसर उपयुक्त सभी। रूपे का तो डेबिट कार्ड ज़्यादातर होता ही है। आपने किसी बैंक में एक वर्ष के लिए दस हज़ार रुपये जमा किया है, ठीक है, ब्याज दर दस प्रतिशत वर्ष है, ब्याज दर साधारण होने पर आपको कुल कितने पैसे वापस देने होंगे? अब भैया सबसे पहले अगर आपने एक वर्ष के लिए दस हज़ार रुपये कहीं जमा कर दिया, ठीक है, अब वही ब्याज वाली बात हो रही है, दस परसेंट आपको ब्याज मिल रहा है, तो सीधी सी बात है दस हज़ार रुपये पे दस परसेंट सीधा एक हज़ार रुपया हो गया, ठीक है, एक साल में दस हज़ार और एक हज़ार हो गया ग्यारह हज़ार, तो पैसा हमारे पास आ जाएगा ग्यारह हज़ार। बिल्कुल सीधा सीधा question है, ठीक है। दस हज़ार अगर हम दस हज़ार प्लस एक हज़ार, ठीक है, तो ग्यारह हज़ार हो गया ना, ग्यारह हज़ार, तो ग्यारह हज़ार हो गया, ये राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट question आ रहा है, बैंक द्वारा प्रदान किए जाने वाली सेवाओं के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? भैया बैंक द्वारा जो सेवाएँ दी जाती हैं, बैंक वित्तीय और गैर वित्तीय दोनों प्रकार की सेवाएँ प्रदान करते हैं। फसल बीमा, ऋण, वित्तीय सेवा योजना के राशन क्रेडिट कार्ड का एक उदाहरण है। उपयुक्त सभी, राइट आंसर है उपयुक्त सभी, ठीक है भैया। लो भैया very very important question, A P Y, A P Y, A P Y, A P Y का जो मतलब होता है अटल पेंशन योजना, अटल पेंशन योजना, ठीक है, अटल पेंशन योजना ए पी वाई। आपको ये तो याद कर लेना है कि अटल पेंशन योजना ए पी वाई, ठीक है, जिससे बीमा होता है। चालू खाते और बचत खाते के नाम से भी जाने जाते हैं। चालू खाते और जो बचत खाते होते हैं वो किस नाम से भी जाने जाते हैं भैया? मांग जमा, मांग जमा खाते से भी इन्हें जाना जाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा क्रेडिट सर्विस आधार मैपर क्यू एस एम का एक उदाहरण है? बैंक से आधार सीडिंग की स्थिति जानना क्यू ए एस एम का उदाहरण है। क्यू एस ए एम इसका जो मतलब है कि आधार कार्ड से जब बैलेंस निकालते हैं तो कोई कोई बैंक का अंगूठा नहीं आता, वो क्यू एस एम के अंतर्गत आता है, ठीक है। बैंक से आधार सीडिंग की स्थिति जानना क्यू एस एम कहलाता है।
बैंक ए ने बारह हज़ार रुपये की राशि स्वीकृत और वितरित की। देखो बारह हज़ार रुपये की राशि जो है इसने यहाँ पे दे दी किसी को, ठीक है। उसके बाद जो है यह अर्धवार्षिक आधार पर ब्याज लेता है। ऋण देने वाले आधे साल के दौरान एक भी पैसा नहीं चुकाया। राशि खाते में तीस दस को वसूला जाने का ब्याज है। तो भैया जो राशि का जो ब्याज होगा वो सीधी सी बात है कि सबसे पहले तो इसने जो पैसा दिया है वो दिया है एक चार इक्कीस को दिया है बारह हज़ार रुपये, ठीक है, बारह हज़ार रुपये दे दिया। अब तीस दस इक्कीस, तो भैया छः महीने का तो टाइम हो गया। अब छः महीने का ब्याज लगा लीजिए, ये जो है छः महीने का कितने परसेंट पे दे रहा है भैया, यहाँ पे जो सब चीज़ इसमें लिख रहा है तो छः महीने का ब्याज हो गया तो बारह गुणा छः, बारह छः बहत्तर हो गए, एक लग गया जीरो, सात सौ बीस रुपये का ब्याज आपके सामने आ गया। बारह गुणा छः, बारह छः बहत्तर और जीरो, सात सौ बीस रुपये का राइट आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं भैया। नेक्स्ट question है, एक बचत धारक को ना केवल बैंक में भौतिक रूप से, तो ये जो question है पीओएस का अर्थ, very very important question, POS का अर्थ क्या होता है? बिक्री केंद्र पीओएस का अर्थ होता है, ठीक है। ये आपको question बारीकी से देख लेना है। एंड आपके तरफ आते हैं, बैंकों को अग्रिम उपाय, बैंकों को अंतिम उपाय के ऋणदाता का अर्थ है। बैंकों को जो अंतिम उपाय के जो ऋणदाता का अर्थ होता है, रेपो के माध्यम से अस्थायी आधार पर बैंकों को रिजर्व बैंक द्वारा परिनिधि सहायता जो है बैंकों को ऋणदाता का मतलब कहलाती है, ठीक है। बैंक ग्राहक में शामिल नहीं है। कोई भी व्यक्ति अपना खाता खोलने के इरादे से बैंक में आने का इरादा रखता है, ठीक है। बिल्कुल भैया, जिसका खाता खुलवाना है या खोलना है वो बैंक में आ सकता है। बैंकिंग प्रणाली में बीसी का क्या अर्थ है? बीसी का जो अर्थ होता है व्यापार संवाददाता, ठीक है। बीसी का मेन अर्थ हो गया व्यापार संवाददाता। Very very important question. निम्नलिखित में से कौन सा बैंक द्वारा उठाया गया एक सही क्रम है या सही कदम है जो प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित से उधारकर्ता से अपना ऋण चुकाने में मदद करता है? मौजूदा ऋण का पुनः निर्वा निवारण, ठीक है, इसका राइट आंसर होने वाला है। निम्नलिखित में से कौन सा सही तरीका शिकायतों को संभालना नहीं है? ग्राहक के हितों में संबोधित करके, ग्राहक को उचित ध्यान देकर, मुद्दे में भावनात्मक रूप से ग्राहक को प्रतिक्रिया देकर, या मुद्दे में भावात्मक रूप से शामिल होना। राइट आंसर है मुद्दे में भावात्मक रूप से शामिल होना। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं। P M J D Y, P M J D Y, very very important question. P M J D Y की जो अधिकतम अवधि होती है वो छत्तीस महीना होती है भैया, याद रखियो। P M J D Y की छत्तीस महीने, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है, ये question आ सकता है।
ये है साहब एक भुगतान बैंक जमाकृति नहीं कर सकता, केवल बचत खाता में स्वीकार कर सकता है, केवल बचत खाता में स्वीकार कर सकता है, या फिर किसी भी प्रकार के जमा राशि स्वीकार कर सकता है। प्रति ग्राहक एक लाख रुपए से अधिक नहीं होना चाहिए। राइट आंसर है बिल्कुल साहब, एक लाख रुपए से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। सतहत्तरवां question है, शताब्दी जमा को के रूप में वर्जित किया गया है, मांग जमा या ऋण जमा या टर्म डिपॉजिट, टर्म डिपॉजिट, बिल्कुल राइट आंसर, ठीक है। ये है ब्याज, देखो भैया ब्याज, ब्याज वह कीमत है जो एक बैंक से लिया गया कोई ऋण के लिए नहीं चुकाता है, ठीक है। आरबीआई गाइडलाइंस के अनुसार बैंक को अपनी संपत्ति या ऋण को निम्नलिखित चार श्रेणी में किस श्रेणी में वर्जित किया जाना चाहिए? मानक, उपमानक, संदिग्ध हानि, मानक उपमानक के नीचे संदिष्ट हानि, मानव संदिष्ट हानि, या राइट आंसर है मानक संदिष्ट गैर डिपॉजिट हानि, ठीक है। question नंबर अस्सी है, P M J D Y कब लॉन्च हुआ था? 2014 में। ये तो बात याद रखने की चीज़ है भैया। P M J D Y को बोलने लगे कब लागू हुआ था? 2014 में P M J D Y लागू हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं। भीम भारत इंटरफेस फॉर मनी के लिए एक ऐप है, सिस्टम और पहचान का उपयोग करके भुगतान लेन देन करना। देखो भैया इसमें जो है फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, जितने भी यूपीआई प्लेटफॉर्म चल रहे हैं सब यूपीआई भुगतान खाता पता से चलता है, सब यूपीआई, ठीक है, यूपीआई के द्वारा चलता है ये सब, भीम UPI, Bharat interface for money, ठीक है। And next question, D B T L, D B T L क्या भैया? डी बी टी एल योजना के तहत प्रमुख एजेंसियों में एक प्रक्रिया शामिल है, एल पी जी वितरण, एल पी जी वितरण ये जो है शामिल है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट question, लघु वित्त बैंकों को कम से कम पचास परसेंट प्रदान करना अनिवार्य है, जिसका राशि प्राप्त उधारकर्ता पच्चीस लाख से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, पच्चीस लाख से अधिक नहीं है। नेक्स्ट question है, बैंकर और ग्राहक के बीच लेन देन के प्रकार के आधार विभिन्न प्रकार के संबंध हो सकते हैं। निम्नलिखित ग्राहक संबंध में किसका परिणाम बैंकर से नहीं होता? बैंक के व्यवसाय के प्रतिबंध के रूप में कार्य करना जो होता है इसका परिणाम बैंकर में नहीं माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट question है, बीमा की कीमत कहलाती है, जो बीमा की जो कीमत होती है भैया वो अधिमूल्य कहलाती है, अधिमूल्य, अधिमूल्य कहलाती है जी, ठीक है, याद रख लेना। P M J D Y, P M J D Y, प्रधानमंत्री P M J D Y की कोई फुल फॉर्म पूछने लगे तो याद रख लेना भैया, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री जन धन योजना, ठीक है भैया, ये चीज़ याद रख लेना। सभी परिवार, यहाँ पे जो है 2000 के अधिक काम है, सभी क्षेत्रों को छोड़कर के ग्रामीण परिवार को सुविधा, इसका जो है सभी परिवार जो है राइट आंसर होने वाला है। निम्नलिखित में से कौन एक डिजिटल के तहत सब्सिडी का लाभ प्राप्त करने की आवश्यक है? बैंक खाता संख्या, राइट आंसर हो गया बैंक खाता संख्या। यहाँ पे जो question है R T G S real time gross settlement के माध्यम से प्रेषित की जाने वाली न्यूनतम राशि रुपए है 2 लाख रुपए भैया, आप याद रख लेना। R T G S, R T G S जो पेमेंट बैंक वगैरह चल रही हैं या फिर आर टी जी एस, तुमने देखा होगा कि 2 लाख रुपए की लिमिट है भैया, 2 से अधिक काम नहीं होगा, तो 2 लाख आपने याद रख लेना ये चीज़ें, ठीक है। नेक्स्ट question, लेखांकन चक्र में सबसे पहले कौन आता है? सबसे पहले आता है सहायक पुस्तकों में रिकॉर्ड करना, व्यापार लेखा जोखा और खाते में क्रेडिट करना, शेष परीक्षा में। राइट आंसर है सहायक पुस्तकों में रिकॉर्ड करना, ठीक है, राइट आंसर हमारा। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से किस शहर में सबसे पहले रिजर्व बैंक का केंद्रीय कार्यालय स्थापित किया गया था? भैया सबसे पहले अगर केंद्रीय जो रिजर्व बैंक की बात करते हैं केंद्रीय कार्यकाल की, वो जो है कोलकाता में हुआ था, कोलकाता याद रख लेना तुम्हें, ठीक है। नेक्स्ट question है, आय और व्यय एसी विवरण एक हिस्सा है जो फर्म की वार्षिक आय का व्यय हो सकता है, शुद्ध लाभ या नहीं संबंध में आता है। तो भैया इसको पहले पूरा आप एक बार पढ़ लीजिए बारीकी से, ये question है थोड़ा सा। इसका जो राइट आंसर है कथन ए गलत है, लेकिन कथन टू सही है। कथन टू जो आ रहा है, कथन टू सही है। कथन टू में बोल रहा है बैलेंस शीट उनके उपयोगकर्ता को स्टेटस और देयता संबंधी जानकारी प्रदान करके फर्म की स्टिक वित्तीय स्थिति का पता लगाने में मदद करता है। ये question नंबर 92, डेबिट जो आता है क्रेडिट जो निकलता है वह अकाउंट का नियम है, रियल अकाउंट, रियल अकाउंट, ठीक है भैया। बैंकिंग में आईबीए का पूर्ण रूप क्या है? बैंकिंग में IBA, IBA full form, IBA देखो यहाँ पे जो question पूछ रहा है बैंकिंग में आईबीए का पूर्ण रूप, यहाँ पे पूछ सकता है कि आईबीए की फुल फॉर्म, यहाँ पे पूछ सकता है आईबीए क्या है, यहाँ पे पूछ सकता है आईबीए का क्या मतलब है, यहाँ पे पूछ सकता है आईबीए क्या का क्या अर्थ है। question तुमसे घुमा फिरा के काफ़ी सारे पूछ सकता है, लेकिन आपको question को समझना है, बारीकी इसका उत्तर देना है। आईबीए होता है इंडियन बैंक एसोसिएशन, आपको याद रख लेना है, I for Indian, B for bank, ए फॉर एसोसिएशन। किसी तरीके से भी अगर आई बी आता है तो इंडियन बैंक एसोसिएशन आपको बारीकी से याद करना है, क्योंकि ये question very very important question होता है। नेक्स्ट question की तरफ चलते हैं। भारत दंड संहिता की धाराएं तीन सौ उनसठ से तीन सौ चौहत्तर किन कृत्यों से संबंधित हैं? हत्या का प्रयास या फिर प्राकृतिक अपराध, बलात्कार सहित यौन अपराध, अपहरण, प्रोत्साहन, जबरन वसूली, दासता और जबरन श्रम। ये लो भैया लास्ट question ये जो आ रहा है, अपहरण, प्रोत्साहन, जबर वसूली, दायता और जबरन श्रम, राइट आंसर। भारतीय अनुबंध अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के प्रशंसों समाधानों के अनुसार कौन सा सत्य है, मतलब गलत है? यहाँ पे जो गलत question की बात करते हैं, निर्धारण एक अनुबंध स्पष्ट तरीका है, गलत question होने वाला है। पचानवे question नंबर है, चालू जमा खाते के हकदार नहीं होते। ब्याज जो होता है कभी चालू जमा खाता का हकदार नहीं होते ब्याज। एंड नेक्स्ट question है, बैंक इनमें से कौन सा लोन प्रदान नहीं करता? बैंक जो इनमें से crop loan, education loan, home loan, dropping and combing, gaming, drinking मतलब ड्रिंकिंग मानी दारू पीना, गेमिंग मानी जुआ खेलना। भैया दारू जुआ ये, ये इन कामों के लिए बैंक कभी लोन प्रदान नहीं करता भैया, ये ध्यान रखना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट question. देखो बात भैया की पिन, पिन को आपको घुमा फिरा के काफ़ी तरीके से पूछ सकता है, लेकिन जो पिन का फुल फॉर्म होता है पर्सनल, इसका जो पिन का जो फुल फॉर्म है personal identification number, personal identification number, इसका पिन का फुल फॉर्म है पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, ठीक है, याद रख लेना है आपको, पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर। और ये question है, एन ई एफ टी की शुरुआत कब हुई थी? दो हज़ार पाँच में भैया। एन ई एफ टी तो किसी से पूछ लो ना भैया, I M P S N E F T क्या होता है? I am P S तुरंत पैसा चला जाता है किसी खाते में, एन ई एफ टी एक दो घंटे के बाद जाता है, वो एन ई एफ टी कहलाती है। एन ई एफ टी की जो शुरुआत हुई थी दो हज़ार पाँच में हुई थी भैया, ठीक है भैया। नेक्स्ट question है, प्रधानमंत्री जन धन योजना के लिए निगरानी चरण के कितने स्तर होते हैं भैया? तीन स्तर होते हैं निगरानी चरण के जन धन योजना के, ठीक है। आ जाओ भैया नीचे को। P M J D Y कितने स्तंभों पर निर्मित है? छः स्तंभों पर निर्मित है, ठीक है। एंड भैया देखो question एक और बचा है अभी, सौ question हो गए, एक सौ एक में question है। बैंक एक इस-, ऐसी संस्था है जिसे समाज या जनता के सभी सदस्यों से जमा स्वीकार करना या जमा उधार देना होता है, ठीक है भैया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही बताने वाले थे। आपको उम्मीद है कि आप iibf में जो है हंड्रेड परसेंट पास हो जाएंगे। iibf में पास होने के बाद आपको एक छोटा सा काम करना है, हमारे यूट्यूब चैनल को एक कमेंट ज़रूर करना है वीडियो में कि हाँ सर हम iibf पास हो चुके हैं, ठीक है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन घंटी सिंपल से ऑल पे प्रेस कर दीजिए। और दोस्तों वीडियो इतनी मेहनत से बनाया है आपको, प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और आपके जो फैमिली जो आपके इस टाइप से iibf की तैयारी करने चाह रहे हैं उनको प्लीज़ वीडियो शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते किसी अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।